हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका affairs cloud learn to lead में। Good morning to all the students. और आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs 26 और 27 September 2021 के, जिसमें से आप दो बेस्ट इमेजेस जो हैं वो यहाँ पे देख रहे हैं। लेकिन आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है। लेकिन आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक से। एप्लीकेशन का नाम है करियर्स क्लाउड। ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन करें और क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं। दोनों का प्राइस बहुत कम है, लेकिन 90 से 95% तक आपका वो Current Affairs कवर हो जाएगा जो आपको एग्जाम के अंदर मिलेगा। लेकिन दोस्तों किस तरह से ये Current Affairs कवर करेंगे, आपको डेली सेक्शन मिलेगा। डेली सेक्शन में आपको तीन तरह की चीज़ें मिलेंगी। एक में डिटेल Current Affairs होगा, एक में क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट, एक में क्विज होगा जो कि आप डेली हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। एक होगा वीकली सेक्शन, इसमें तीन तरह के सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और एक होगा क्विज जो कि वीकली आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। मंथली में भी आपको चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी, डिटेल Current Affairs की, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, बेस्ट हंड्रेड Current Affairs वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, और पॉकेट PDF. इसका मतलब दो लाइन में या तीन लाइन में आपको Current Affairs जो है वो मिलेगा, ताकि आप जल्दी जल्दी में Current Affairs को रिवाइज कर सको। लेकिन आपकी प्रिपरेशन को और अच्छा करने के लिए हम आपको 20 अलग अलग तरह की टॉपिक वाइज PDF दे रहे हैं, ताकि जिस भी टॉपिक को आप पर्टिकुलर रिवाइज करना चाहते हो वो यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग के स्टूडेंट हैं तो आपको फिर से तीन चीज़ें मिलेंगी, detail, question and answer format और क्विज। लेकिन होगा वो सिर्फ बैंकिंग और इकोनॉमी का ही, और क्विज आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे मंथली बेसिस पे। अगर आप एक ही PDF से जितना भी Current Affairs 2021 का है वो रिवाइज करना चाहते हो तो आप एग्जाम PDF का यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों बजट और इकोनॉमिक सर्वे को कवर करने के लिए आप स्पेशल Current Affairs सेक्शन को यूज़ करेंगे। इसमें आपको क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे से एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का स्टेट Current Affairs और हर यूटी का भी जो है वो Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको एक ही सब्सक्रिप्शन में मिल जाएंगी। सिर्फ आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, करियर्स क्लाउड को लिंक दिया हुआ है, लॉगिन करें अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक करके आप एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन दोस्तों बाय कर सकते हैं। इसका प्राइस बहुत ही कम है, या लेकिन जो बच्चे नए स्टार्ट कर रहे हैं अपनी प्रिपरेशन को, अभी उन्होंने स्टार्ट किया जस्ट, तो वो दो साल की बाय करें, क्योंकि एक साल और दो साल में कोई ज़्यादा प्राइस का डिफरेंस नहीं है। और दोनों के ऊपर ही आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट तो मिल ही जाएगा अगर आप इस कोड का यूज़ करेंगे ए एस एच वन जीरो का। और इस ईमेल आईडी और इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं अगर आपकी कोई भी किसी भी तरह की कोई क्वेरी है। तो स्टार्ट करते हैं 26 और 27 September का Current Affairs. लेकिन उससे पहले मैं सारे बच्चों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो वीडियो को यार लाइक ज़रूर कर दें, शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। ये तीन काम आप मेरे ज़रूर कर दिया करो, कोई मूल्य नहीं है इसका, लेकिन ये मुझे मोटिवेशन ज़रूर प्रोवाइड करता है। और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक से। तो पहले क्वेश्चन के साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट में कौन सी स्टेट और यूनियन टेरिटरी है जिसने पहला एडिशन जो है वो हिमालयन फिल्म फेस्टिवल का जो है वो ऑर्गेनाइज किया है जब वहाँ पे हुआ है। तो पहली बार हिमालयन फिल्म फेस्टिवल मनाया जा रहा है तो कोई ना कोई हिमालयन स्टेट होगी दोस्तों, और वो स्टेट नहीं है, यूनियन टेरिटरी है। आंसर क्या होगा? लद्दाख में। एग्जैक्ट जगह कौन सी है, कहाँ पे हुआ है? लेह के अंदर। तो आप देख सकते हो लद्दाख ने पहला हिमालयन फिल्म फेस्टिवल जो है वो होस्ट किया है।
और इसको जो दोस्तों इसका उद्घाटन जो है वो किसने किया है, वो किया है ministry of information and broadcasting. आपको पता ही है कि जो फिल्म इंडस्ट्री वाला काम है वो कौन देखता है, ministry of information and broadcasting. और कौन है यूनियन मिनिस्टर इसके, अनुराग सिंह ठाकुर जी। तो याद रखना है अनुराग सिंह ठाकुर जी ने इसका उद्घाटन किया है। और ये एग्जैक्टली हुआ कहाँ पे, सिंधु संस्कृति केंद्र में हुआ है, कहाँ पे, लेह के अंदर। और इसमें 12 हिमालयन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को कवर किया गया है। 12 का मतलब है 8 तो हमारे पास नॉर्थ ईस्टर्न हो जाएंगी दोस्तों। नॉर्थ ईस्टर्न का मतलब है M cube A square N T S, मतलब मेघालय, मिजोरम, मणिपुर, ये हो जाएंगी तीन। तो ए से हमारे पास असम है दोस्तों, एक हमारे पास कौन सी है, अरुणाचल प्रदेश है। एन से नागालैंड है, टी से त्रिपुरा, एस से सिक्किम। और चार जो रह गई हैं वो कौन सी हैं, वो हैं हमारे पास जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख हो गया, एक हमारे पास उत्तराखंड हो गया, एक हमारे पास हिमाचल प्रदेश हो गया। तो ये 12 हमारे पास हिमालयन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी है जो कि उनकी मूवीज को यहाँ पे स्क्रीन किया जाएगा। और ये 5 दिन का फेस्टिवल है, 24 से लेकर 28 सितंबर के बीच में मनाया गया। तो याद रखनी है जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी है कि आप लद्दाख के बारे में भी थोड़ा सा याद कर लें। यहाँ पे एक हेमिस फेस्टिवल मनाया जाता है, एक हेमिस नेशनल पार्क भी आपको लद्दाख के अंदर मिल जाएगा। लेकिन एक खास बात और याद रखनी है, यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, राधा कृष्ण माथुर। राधा कृष्ण माथुर जी आजकल यहाँ पे लेफ्टिनेंट या लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। अगला क्वेश्चन आते हैं, who was recently named as the Mastercard global brand ambassador. तो मास्टर कार्ड की बात हो रही है इसलिए हम इस क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट में कवर कर रहे हैं। बहुत ही फेमस चेस के प्लेयर हैं, नंबर 1 चेस के प्लेयर हैं पूरे वर्ल्ड में, नॉर्वे कंट्री से बिलोंग करते हैं। तो अब मैंने दो हिंट आपको दे दिए हैं, तो एक ही चेस के प्लेयर आपको यहाँ पे लग रहे हैं, मैग्नस कार्लसन। तो आंसर जो है वो यहाँ पे क्या होगा, डी होगा। तो जो मास्टर कार्ड है वो दो चीज़ों के साथ जुड़ा है। एक तो मास्टर कार्ड जो है वो एक टूर्नामेंट होता है चेस का, मेल्ट वाटर, तो याद रखना है क्या है नाम, मेल्ट वाटर चैंपियनशिप, तो उसके साथ जुड़ा है, मतलब उसको मास्टर कार्ड जो है वो स्पॉन्सर कर रहा है। और साथ में ये ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर जोड़ा है उन्होंने मैग्नस कार्लसन को। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैग्नस कार्लसन को global brand ambassador Mastercard के अनाउंस कर दिए गए हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो ये मेल्ट वाटर टूर्नामेंट है ये दोस्तों 10 महीने चलता है, ये 10 महीने चलता है। और इसमें जो है वो 10 तरह के ऑनलाइन कंपटीशंस जो हैं वो करवाए जाते हैं, चेस टूर्नामेंट्स करवाए जाते हैं, जिसमें जीतने वाले को बहुत ही बड़ी राशि दी जाती है, जिसमें 1.5 मिलियन डॉलर जो है वो राशि दी जाती है। तो मास्टर कार्ड जो है वो कार्लसन के साथ जो है वो जुड़े हैं। कार्लसन अपने लाइव इवेंट्स को, वर्चुअल इवेंट्स को शेयर करेंगे और बताएंगे कि किस तरह से जो है वो आप अपने पैशन को जो है फॉलो कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो कार्लसन के द्वारा यहाँ पे बताई जाएंगी। और दोस्तों अपने कार्लसन के बारे में जरूर याद रखना है कि कार्लसन कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, नॉर्वे से बिलोंग करते हैं। वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप के बादशाह हैं ये, और रैपिड चेस चैंपियन भी जो है वो जीत चुके हैं। Even world blitz chess championship भी जीत चुके हैं जो कि ऑनलाइन बेसिस पे हुई थी, तो वो भी ये जीत चुके हैं। और highest rated chess grand master हैं पूरी हिस्ट्री के अंदर, सबसे ज़्यादा रेटिंग है दोस्तों इनकी। और highest paid e sports player भी हैं 2020 के, तो मतलब बहुत ही फेमस प्लेयर हैं, नंबर 1 प्लेयर हैं। और इंडिया में आपको बताइए विश्वनाथन आनंद जो हैं वो सबसे फेवरेट प्लेयर हैं चेस में। मास्टर कार्ड के बारे में याद रखोगे, मास्टर कार्ड की स्थापना 1966 में की गई थी और इसके जो सीईओ हैं वो माइकल मेबैक हैं।
और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन के ऊपर आ चुके हैं दोस्तों। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब जो है वो दोस्तों जरूर कर लेना है। लेकिन टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। ये तीन काम मुझे उम्मीद है कि आप जरूर कर दोगे। और क्वेश्चन है कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी जो है उसका एक्सटर्नल ऑडिटर जो है वो किसको बनाया गया है, मतलब ऑडिट जो है वो वहाँ पे करेगा, जांच करेगा कि किस किस तरह से जो है वो खर्चा हुआ है, कहाँ पे पैसा खर्च हुआ है, किस तरह की सारी तरह की ऑडिट जो है वो करेंगे। और मैं आपको हिंट देता हूँ, ये इंडिया के कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं और इनको 2020 में अपॉइंट किया गया था controller and auditor general under 148 article of the Indian constitution. तो आंसर है दोस्तों जीसी मुर्मू। तो आंसर क्या होगा इसका? बी होगा। कितने टाइम पीरियड के लिए अपॉइंट किया गया? छः साल के लिए अपॉइंट किया गया है, 2022 से लेके 2027 तक। 2027 का पूरा आ जाएगा, 2022 का भी पूरा आ जाएगा, तो छः साल जो है वो यहाँ पे हो जाएगा। और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी की जो जनरल मीटिंग है वो हुई थी अभी, जो कि कहाँ पे हुई? वियना के अंदर। क्योंकि वियना इसलिए क्योंकि वियना में इसका हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का, ऑस्ट्रिया के अंदर। तो ये याद रखना है जितनी भी चीज़ें मैंने बताई हैं। और जी जीसी मुर्मू जो हैं वो पहले लेफ्टिनेंट या लेफ्टिनेंट गवर्नर रह चुके हैं किसके? लद्दाख के। याद रखना है, आ, पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर, सॉरी लद्दाख के नहीं, जम्मू एंड कश्मीर के, जम्मू एंड कश्मीर के। लद्दाख के तो राधा कृष्ण माथुर हैं स्टार्टिंग से, तो यहाँ पे जो है वो चेंज हो चुके हैं, अभी मनोज कुमार सिन्हा जी हैं, लेकिन पहले जो है वो जीसी मुर्मू थे। तो लास्ट क्वेश्चन में आपने एक चीज़ मिस कर दी कि जो और भी ऑप्शंस आपके पास थी उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जॉन इब्राहिम आपने देखा था, ये दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए रिसेंटली इंडियन मोटो जीपी के, मतलब जो मोटरसाइकिल ग्रैंड प्रिक्स होती है उसके जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए, Indian brand ambassador. Priyanka Chopra Jonas, इनको रिसेंटली ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया कंपनी बल्गारी का, तो आ, मतलब औरतों के लिए जो प्रोडक्ट्स निकालती हैं बल्गारी कंपनी उसको प्रमोट करेंगी प्रियंका चोपड़ा। लिएंडर पेस जो कि टेनिस के बहुत बड़े प्लेयर हैं, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। एक स्टार्टअप है स्पोर्ट्स का जिसको नाम दिया गया स्पोर्जो, तो उसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं लिएंडर पेस। तो ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन भी हमने जो है वो आ, कवर कर लिया है जीसी मुर्मू, लेकिन इसमें भी आपने जो है वो अगली अपॉइंटमेंट्स जो है वो दोस्तों जरूर याद रखनी है। जैसे अपूर्व चंद्र, अपूर्व चंद्रा को रिसेंटली लगाया गया चेयरमैन गवर्निंग बॉडी का इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। दीपक दास सीजीए बनाए गए हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। सीजीए का मतलब है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स बनाए गए रिसेंटली। कमलेश कुमार पंत ये नए चेयरमैन बनाए गए हैं नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी के, नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी। और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के बारे में याद रखोगे, ये न्यूक्लियर एनर्जी को अच्छे से यूज़ करने के बारे में जो है वो बताती है, आ, आप कह सकते हो कि गाइड करती है। इसका हेडक्वार्टर जो है वो वियना ऑस्ट्रिया में है और इसकी जो स्थापना है वो 1957 में की गई थी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसका हेडक्वार्टर जो है वो वियना ऑस्ट्रिया में है और इसकी जो जनरल कॉन्फ्रेंस है वो भी यहीं पे हुई है। और इनका टाइम पीरियड कितना है? छः साल का टाइम पीरियड है। जीसी मुर्मू।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, एचपीसीएल ने कौन से बैंक के साथ टाई अप किया है ताकि जो फ्यूल पेमेंट्स हैं वो कार के फास्टैग्स के थ्रू ही हो सकती हैं। तो इसका मतलब अगर आपके पास इस बैंक का फास्टैग है, आपके व्हीकल के ऊपर लगा हुआ है वो फास्टैग, तो आप अपनी एचपीसीएल की जो फ्यूल पेमेंट्स हैं वो आप इसी फास्टैग के थ्रू कर सकते हो। मतलब कॉन्टैक्टलेस पेमेंट को जो है वो और बढ़ाता है। तो एचपीसीएल ऐसी पहली कंपनी बन गई है जो फास्टैग के थ्रू पेमेंट करने वाली होगी। और ये बैंक दोस्तों कौन सा है? आईसीआईसीआई बैंक है। तो याद रखना है, आईसीआईसीआई बैंक ने HPCL Hindustan petroleum corporation limited के साथ टाई अप किया है ताकि फास्टैग का यूज करके कोई भी पर्सन अपने व्हीकल का एचपीसीएल के जो आउटलेट्स हैं वहां पे जो है वो आप फ्यूल को परचेज कर सकते हो। और उन्नीस हज़ार आउटलेट्स हैं पूरे इंडिया में एचपीसीएल के, तो वहां पे आप इसको यूज कर सकते हो। और एचपीसीएल ने दोस्तों रिसेंटली एक इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जर निकाला है। याद रखना है, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जर जो है वो इन्होंने निकाला है, जिसका नाम क्या है? Charge grid flare. Charge grid flare ये नाम है दोस्तों इस इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जर का, ये एचपीसीएल ने निकाला है। और एचपीसीएल का टारगेट है कि 5000 इलेक्ट्रिक व्हीकल स्टेशन जो है वो अगले तीन साल के अंदर जो है वो एचपीसीएल बना देगा, ताकि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको खरीद सकें, तो इसलिए जो है वो इसको किया गया है। और एचपीसीएल के बारे में याद रखना है दोस्तों, इसके चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? मुकेश कुमार। मुकेश कुमार। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई है। और आईसीआईसीआई आपको पता ही है कि इसका जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है वो संदीप बख्शी हैं। इसका हेड ऑफिस कहाँ पे है? वडोदरा। कहाँ पे है? वडोदरा। याद रखोगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पे देख सकते हो HPCL partner with ICICI bank. Which state recently inaugurated digital hub? तो डिजिटल हब का निर्माण किया गया ताकि स्टार्टअप्स को जो सुविधा जो है वो अलग अलग तरह की मिल सके। और ये स्टेट कौन सी है? केरला। तो डी जो है वो इसका आंसर होगा। और केरला के चीफ मिनिस्टर आपको पता ही है पिनराई विजयन जी हैं, और पिनराई विजयन ने ये डिजिटल हब को लॉन्च किया है अंडर कसुम। कसुम मतलब है केरला स्टार्टअप मिशन। याद रखना है, केरला स्टार्टअप मिशन इसको कहते हैं कुसुम। और आप यहाँ पे भी देख सकते हैं श्री पिनराई विजयन जी ने डिजिटल हब को लॉन्च किया केरला टेक्नोलॉजी इनोवेशन जोन के अंदर। दो लाख स्क्वायर फीट है, इवन इसको चार लाख स्क्वायर फीट करने की योजना है। और 200 स्टार्टअप्स की कैपेसिटी है, मतलब ये 200 स्टार्टअप्स को जो है वो क्या करेगा, गाइड करेगा, आगे बढ़ाएगा। और ये डिजिटल हब जो है वो टेक्नोलॉजी इनोवेशन जोन में खोला गया है। आपको पता होना चाहिए टेक्नोलॉजी इनोवेशन जोन जो है वो 2019 में जो है वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से बनाया गया था। ये इंडिया का लार्जेस्ट इंक्यूबेशन फैसिलिटी है। इंक्यूबेशन का मतलब जो स्टार्टअप्स को यहाँ पे क्या करेगा, गाइड करेगा, स्टार्टअप्स को आगे बढ़ाएगा। 2019 में इसको स्टार्ट किया गया था और लार्जेस्ट इंक्यूबेशन फैसिलिटी है जो स्टार्टअप्स को आगे बढ़ाने का काम करती है। कहाँ पे है दोस्तों? केरला के अंदर। और डिजिटल हब जो है वो एक तरह का इकोसिस्टम है, मतलब एक तरह से ऐसा इन्वायरमेंट जो है वो प्रोवाइड करेगा स्टार्टअप्स को, जहां पे वो उनको आगे बढ़ने का भी न्योता देगा, आगे बढ़ने के लिए गाइड भी करेगा और उनको और भी ज़्यादा अच्छा बनाने में उनको अलग अलग तरह की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेगा। क्योंकि जो स्टार्टअप है उनके पास सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही ये है कि उनके पास सबसे पहले पैसा नहीं है, फाइनेंस नहीं है, उनके पास सिर्फ आइडिया है। तो पैसा उनके पास पैसे की कमी है, उनके पास मेंटरशिप गाइडेंस की कमी है और उनको जो है वो एक मार्केटिंग मार्केट की प्रॉब्लम है कि वो अपने प्रोडक्ट को, ये तीनों चीज़ें जो हैं वो आपको ये डिजिटल हब जो है प्रोवाइड करेगा केरला का।
और केरला के चीफ मिनिस्टर मैं बता चुका हूँ पिनराई विजयन हैं, गवर्नर जो हैं वो यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ और याद रखनी है, यहाँ पे नेशनल पार्क है साइलेंट वैली नेशनल पार्क, यहाँ पे आपको मिल जाएगा इरेविकुलम नेशनल पार्क, यहीं पे आपको मिलेगा अनामुडी नेशनल पार्क या अनाईमुडी। और अनाईमुडी जो है वो वेस्टर्न कोस्ट की हाईएस्ट चोटी भी है, सबसे हाईएस्ट पीक जो है, हाईएस्ट चोटी जो है वो वेस्टर्न कोस्ट में, वेस्टर्न घाट्स में जो है वो कौन सी है, वो है हमारे पास अनाईमुडी। 2695 आई थिंक इतनी ही हाइट जो है वो इसकी है। और ईस्टर्न घाट्स की आपको पता ही है महेंद्रगिरी है, वो उड़ीसा में है, वेस्टर्न घाट्स की अनाईमुडी है। तो याद रखना ये सारी चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। सौभाग्य स्कीम को चार साल हो चुके हैं लॉन्च हुए हुए, और सौभाग्य स्कीम किससे रिलेटेड थी, तो ये आपने बताना है कि सौभाग्य का मेन मकसद जो है वो क्या था। तो मैं आपको एब्रीवेशन बता देता हूँ कि सौभाग्य का मीनिंग क्या था। इसका मतलब था सहज बिजली हर घर योजना, मतलब हर घर में बिजली को पहुंचाना है, ये इसका लक्ष्य था। तो आंसर क्या होगा, इलेक्ट्रिफिकेशन होगा, तो बी आंसर होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सौभाग्य को चार साल कंप्लीट हो चुके हैं, सक्सेसफुल इंप्लीमेंटेशन उसकी हम चार साल तक कर चुके हैं, और इसका नाम है प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना। 25 सितंबर 2017 को जो है उसको स्टार्ट किया गया था, मतलब सेम डेट को 2021 में इसके चार साल पूरे हो चुके हैं। और 2017 में 100 साल जो हैं वो आप कह सकते हो सेंटेनरी, मतलब 100 साल की बर्थ एनिवर्सरी हमने पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की सेलिब्रेट की थी, जो कि आप कह सकते हो बीजेपी के मेंटर के तौर पे जाने जाते हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ पावर जो है वो इसको चलाती है, इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है, लेकिन इसका मेन काम कौन करता है, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जो सारा काम करता है एज ए नोडल एजेंसी, मतलब देखता है कि कहाँ कहाँ पे ज़रूरत है इलेक्ट्रिफिकेशन की, उसको जो है वो इलेक्ट्रीफाई करता है अगर कहीं पे बिजली की समस्या है। मेन ऑब्जेक्टिव दोस्तों यही है, हर घर में बिजली को पहुंचाना है, बिल्कुल लास्ट टू लास्ट, चाहे वो रूरल एरिया है वहां तक हमने बिजली को पहुंचाना है, जहां पे अभी भी बिजली नहीं है, क्योंकि आप सोच भी नहीं सकते शायद कि अभी भी कुछ गांव, कुछ एरिया ऐसे हैं जहां पे बिजली ही नहीं है, खास करके रूरल एरियाज में, या आप कह सकते हो जो गरीब लोग हैं अर्बन एरियाज में रहते हैं उनके घर में बिजली की समस्या है। और मिनिस्ट्री ऑफ पावर की हम जब हम बात करते हैं तो हम बात करते हैं आर के सिंह जी की, यूनियन मिनिस्टर हैं दोस्तों आर के सिंह, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी आरा बिहार के अंदर, बिहार। तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए कौन सी कंपनी के साथ ताकि वो 56 C295MW transport aircraft जो है वो इंडियन एयरफोर्स को दे सके। तो आपने इसमें कीवर्ड याद रखना है C295, ये आपके लिए जो है वो इंपॉर्टेंट है। तो ये एक तरह के ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट हैं, कितने खरीदेंगे, छप्पन खरीदेंगे, 56 एयरक्राफ्ट जो है वो खरीदे जाएंगे। कौन सी कंपनी से, Airbus defence and space company से खरीदे जाएंगे। कहाँ की कंपनी है दोस्तों, स्पेन की ये कंपनी है, ये खरीदेंगे। तो आप देख सकते हो हर जगह पे C295 जो है वो लिखा हुआ है, इसी नंबर को आपने थोड़ा सा याद रखना है। Ministry of defence Airbus defence space Spain से खरीदेगी।
और इसका खरीदने का फ़ायदा जो है वो बेसिकली क्या होगा, आप कह सकते हो कि इसको जब खरीदा जाएगा तो ये हमारा जो ट्रांसपोर्ट फ्लीट है, मतलब इंडियन एयरफोर्स के जो जहाज़ हैं ट्रांसपोर्ट करने के लिए जो यूज़ होते हैं, तो उसको और भी अच्छा कर देगी। तो आप कह सकते हो कि ये एक एक ही बार में 71 ट्रूप्स या 50 पैराट्रूपर्स को या सामान को इधर उधर लेके जा सकता है। और मतलब अभी हम जो है बहुत ही बड़ा एयरक्राफ्ट यूज़ करते हैं, उसमें फ्यूल की भी वेस्टेज होती है, जिसके कारण जो है उसको कैरी करना भी मुश्किल है। अब जो है वो नया जो है वो हम इसको यूज़ करेंगे जो कि हल्का भी है और जो है वो सामान को इधर उधर लेके जाने में यूज़ होगा। सोलह तो जो है वो स्पेन सीधा ही यहाँ पे भेजेगा, जैसे कि आपको पता है राफेल आते हैं वैसे ही सोलह ये आएंगे, ये अगले चार साल के अंदर भेजे जाएंगे। लेकिन जो चालीस हैं वो इंडिया में ही मैन्युफैक्चर किए जाएंगे और वो कौन करेगा, टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड जो है वो इसको स्टार्ट करेगा बनाना, और एयरबस जो है वो उनकी हेल्प ज़रूर करेगी क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है वो उन्हीं के पास है। और दोस्तों याद रखना है कि ये इंडिया का ऐसा पहला मिलिट्री का प्रोजेक्ट है जो एयरक्राफ्ट बनाने के लिए जो वो किसी प्राइवेट कंपनी के साथ टाई अप कर रहा है और वो इंडिया में बन रहा हो, ये बात आपने याद रखनी है। और इसका पूरा टाइम पीरियड जो पूरे के पूरे छप्पन जो हो आ जाएंगे एयरक्राफ्ट, वो कितने टाइम पीरियड के अंदर आएंगे, दस साल के अंदर, मतलब दो हज़ार इकतीस तक हमारे पास ये 56 टू 56 जो है सी टू नाइन फाइव होंगे और हमारा इंडियन एयरफोर्स और भी सक्षम हो जाएगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ टाई अप किया है ताकि जो फॉनल डाइवर्सिटी है, मतलब जो जानवरों की डाइवर्सिटी है, उसको हम बचा के रख सकें, उनके बारे में रिसर्च कर सकें, अलग अलग जगह पे जो है वो हम आपस में इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकें। और यह है दोस्तों नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम, याद रखना है आंसर क्या होगा इसका, ए होगा। तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम जो कि यूके का है, उसमें जो जानवरों की डाइवर्सिटी है, फॉनल मतलब जो जानवरों की डाइवर्सिटी है, उसके ऊपर रिसर्च करने के लिए दोनों ने टाई अप कर लिया है। तो आप देखो इंडिया जो है वो 2.4 परसेंट जो है वो पूरे वर्ल्ड की लैंड को देखता है, क्योंकि इंडिया में टोटल 32 लाख स्क्वायर किलोमीटर जो है वो लैंड है, जो कि पूरे वर्ल्ड की 2.4 परसेंट है, जिसमें 8.1 परसेंट जो है वो वर्ल्ड की स्पीशीज रहती हैं, अलग अलग प्रजातियां रहती हैं जानवरों की। और इंडिया 12 बहुत ही बड़ी डाइवर्सिटी कंट्रीज में से एक है। और मैं आपको बता दूं, आपको शायद जान के हैरानी होगी कि ये लाइन नाइन्थ की एनसीईआरटी में लिखी हुई है। पांचवा चैप्टर अगर आप पढ़ोगे वाइल्ड लाइफ वाला एनसीईआरटी का, तो वहां पे आपको ये लाइन मिल जाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं कहता हूँ एनसीईआरटी आपका बेसिक है, नहीं पढ़ोगे बहुत सी चीज़ें मिस कर दोगे। बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो बुक में नहीं किसी में भी मिलेंगी, बड़ी बड़ी बुक में नहीं मिलेंगी, लेकिन एनसीईआरटी में आपको मिल जाएंगी। तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम जो है यूके का, उन्होंने टाई अप किया है कि हम जो हैं वो अलग अलग तरह के रूल्स एंड रेगुलेशन को इंप्लीमेंट करेंगे दोनों मिलके। जैसे कि एक है convention on international trade in endangered species in wild fauna and flora, जिसको साइट्स कहा जाता है, 1973 की कन्वेंशन है। एक आपने शायद और पढ़ी होगी कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जिसको सीबीडी कहा जाता है, 1992 की। और और भी जो इंडिया के या यूनाइटेड किंगडम के जो रीजनल लॉज हैं जो उनके अपने हैं, उनको भी आपस में इंप्लीमेंट करने में एक दूसरे का सहयोग करेंगे। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं कहूँगा, लेकिन फिर भी अपने क्वेश्चन को उतना ज़रूर याद रखना है जितना यहाँ पे लिखा हुआ है। और जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसकी स्थापना 1916 में की गई थी, जब ब्रिटिश टाइम पीरियड चल रहा था तब किया गया था। कैलकाटा में इसकी स्थापना की गई थी और इसकी डायरेक्टर कौन है? धृति बनर्जी। बहुत बार हम ये क्वेश्चन आपको करवा चुके हैं रिवीजन के टाइम पीरियड पे, धृति बनर्जी। और धृति बनर्जी याद रखना है फर्स्ट लेडी डायरेक्टर हैं दोस्तों, फर्स्ट लेडी डायरेक्टर हैं इस geological survey of India, recently इनको अपॉइंट किया गया है। अगला क्वेश्चन आते हैं, एक बुक लिखी गई है स्मार्ट विलेजेस, बस इतना ही याद कर लें, smart villages bridging the global urban rural divide authored by whom. कि स्मार्ट विलेजेस जो है वो किस तरह से बना सकते हैं, आ, कौन सी आपको टेक्निकल एक्सपर्टीज चाहिए, कौन से बंदों की हेल्प चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें आप कर सकते हो जिससे आप विलेजेस को, गाँव को अच्छा बना सकते हैं, आप उनको स्मार्ट बना सकते हैं। रूरल पॉपुलेशन जो है, जो गाँव में लोग रहते हैं, उनका किस तरह से यूज़ करके आप जो है वो गाँव को बेहतर बना सकते हो। ये बुक दोस्तों एक बंदे ने लिखी है, चार बंदों ने लिखी है। तो doctor Arun Chockalingam, doctor V I Lakshmanan, doctor Kumar Murthy, doctor S Kalyan Sundaram. तो ये ती, मतलब चार लोग हैं, चारों ने ये बुक लिखी है। आंसर तीनों ऑप्शंस होंगी, आंसर क्या होगा? डी होगा, ऑल ऑफ these होगा। तो अगर ऑथर नहीं भी याद रह रहे तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन थोड़ा सा इतना याद रखना है कि ये किसने लॉन्च की है। जोहो के फाउंडर हैं श्रीधर वेम्बू, तो उन्होंने इस बुक को लॉन्च किया, जो कि एक बहुत ही आप कह सकते हो फेमस कंपनी भी है और साथ ही ये फेमस पर्सन भी हैं। तो one of the famous startups है आप कह सकते हो श्रीधर वेम्बू का, तो उन्होंने जो है वो इसको लॉन्च किया है। और ये बुक जो है वो दोस्तों 22 सितंबर को लॉन्च की गई थी। और मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने वाला हूँ, शायद बहुत से बच्चों को, 90% बच्चों को ये नहीं पता होगा कि 22 सितंबर के साथ ये कोइंसाइड कर गई डेट, मतलब आप कह सकते हो कुदरती ये डेट मैच कर गई 22 सितंबर के साथ, क्योंकि 22 सितंबर 1921 में जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुई थी कि हम किसी भी काम में कॉपरेट नहीं करेंगे, तब गांधी जी ने जो है वो अपना गुजराती जो स्टाइल है, जो कपड़े पहनते थे गुजराती स्टाइल में, वो छोड़ दिया उन्होंने। उसके बाद धोती और शॉल जो है वो ओढ़ना स्टार्ट कर दिया था। ये दोस्तों 22 सितंबर की डेट है 1921 में। मेरे ख्याल से बहुत से बच्चों को ये इंसिडेंट नहीं पता था कि गांधी जी ने अपना सादा जीवन जो है, जो आप कह सकते हो जिसमें वो धोती और शॉल पहनते थे, वो इस डेट को जो है वो स्टार्ट किया था, क्योंकि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है वो चल रही थी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने नेशनल सर्विस स्कीम अवार्ड जो हैं वो प्रेजेंट किए 2019-20 के। तो इसमें आपने किसी का नाम नहीं याद रखना, क्योंकि बहुत से लोग हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है। आप देख सकते हो यहाँ पे कितने लोग जो हैं वो यहाँ पे खड़े हुए हैं। अलग अलग कैटेगरी में ये अवार्ड जो है वो दिए जाते हैं। बयालीस अवार्ड जो है वो टोटल दिए गए तीन कैटेगरीज के अंदर, लाइक यूनिवर्सिटीज़ और काउंसिल्स और कॉलेजेस के अंदर ये अवार्ड दिए गए, एनएसएस यूनिट्स को दिए गए, प्रोग्राम ऑफिसर्स को दिए गए, जो नेशनल सर्विस स्कीम के वॉलंटियर्स हैं उनको दिए गए, और ये 2019-20 के लिए दिए गए। और ये अवार्ड हर साल दिए जाते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ कि ये अवार्ड क्यों दिए जाते हैं, ताकि जो लोग ह्यूमन काइंड या आप कह सकते हो कि लोगों की सहायता करते हैं अलग अलग लेवल पे, उनको ये अवार्ड दिए जाते हैं। और एक स्कीम भी सरकार की तरफ से स्टार्ट की गई थी, एनएस स्कीम, इसकी ये सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से स्टार्ट की गई थी। इसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि लोगों में एक ऐसी पर्सनैलिटी डेवलप करें, एक स्टूडेंट्स में ऐसी करेक्टर डेवलप करें, यूथ में एक ऐसा जो है वो हम व्यवहार लेके आएँ ताकि वो जो है वो हर तरह के बंदों की हेल्प कर सके। तो नेशनल सर्विस स्कीम का मतलब यही है कि सहायता कर सकें। और इसको मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स ने स्टार्ट किया था 1969 में, यूथ एंड स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने इसको 1969 में स्टार्ट किया था।
अगला आते हैं, ऐसी एक अवार्ड्स दिए गए हैं union chemical and fertiliser ministry, जो कि मनसुख मंडाविया जी हैं, उन्होंने आईसीसी एनुअल अवार्ड्स दिए हैं। आईसीसी का मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल नहीं है, इंडियन केमिकल काउंसिल है। तो इनकी तरफ से ये अवार्ड दिए गए हैं। तो ये सितंबर या अक्टूबर के महीने में ही दिए जाते हैं, कोई फिक्स डेट नहीं है, लेकिन सितंबर या अक्टूबर के महीने में ही दिए जाते हैं। और उन ऑर्गेनाइजेशन, उन लोगों को सम्मानित किया जाता है जिन्होंने केमिकल की फील्ड में बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया है, बहुत ही अच्छे से उन्होंने कोई इनोवेशन टेक्नोलॉजी का विस्तार किया है, कोई अच्छा काम किया है, तो उनको ये अवार्ड दिया जाता है। तो याद रखना है Indian chemical council. Indian chemical council एक ऐसी मात्र बॉडी है जो केमिकल इंडस्ट्री को कंट्रोल करती है, उनको रेगुलेट करती है। इसकी स्थापना 1938 ब्रिटिश टाइम पीरियड पे की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है? मुंबई, महाराष्ट्र। और आपको पता ही है मनसुख मंडाविया जी कहाँ से हैं? ये गुजरात से हैं, राज्यसभा के मेंबर हैं, गुजरात से हैं, साथ में हमारे हेल्थ मिनिस्टर भी हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट से वेरी इंपॉर्टेंट भी खत्म कर चुके हैं, इंपॉर्टेंट पे ऊपर आते हैं। लेकिन यार तीन काम मेरे जरूर कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब जरूर कर दो, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। ये चौथा काम भी मैंने आपको दे दिया है, लेकिन इसके लिए कोई मूल्य नहीं है आपका। आपने सिर्फ ये लाइक बटन को प्रेस करना है, सब्सक्राइब को प्रेस करना है और उसको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। और दोस्तों कौन सी कंट्री ने स्मॉल सैटेलाइट्स को डेवलप करने के लिए इंडिया के साथ टाई अप किया है? और ये कंट्री है भूटान, ए आंसर होगा। और इसका मेन मकसद यही है कि हम जितना भी आउटर स्पेस है उसको हम पीसफुली जो है वो दोनों क्या कंट्रीज़ क्या कर सकें, यूज़ कर सकें। और इससे क्या होगा, दोनों कंट्रीज़ मिलकर जब रिसर्च करेंगी तो इनोवेशन, नई आइडियाज़ आएंगे, डेवलपमेंट आएगी, टेक्नोलॉजी नई जो है वो दोनों कंट्रीज़ आपस में ट्रांसफ़र कर सकती हैं। और दोनों कंट्रीज़ में रिलेशन भी जो है वो क्या होंगे, इंप्रूव होंगे, और हमारा जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है उसको भी आगे बढ़ाया जा सकता है। और भूटान के बारे में याद रखना है, कैपिटल जो है वो थिम्फू है और करेंसी जो है वो नगुलत्रम है, नगुलत्रम। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो India inks pact to joint development for smart satellite for Bhutan. तो सबसे पहला है कि ministry of electronics and information and technology का एक स्टार्टअप हब है, शायद सब बच्चों को पता होगा कि ये मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स का है। इन्होंने एक पैक्ट साइन किया कंपनी के साथ, Amazon internet services private limited. आप सीधा कह सकते हो अमेजॉन इंटरनेट सर्विसेज के साथ एक टाई अप किया ताकि स्टार्टअप्स को आगे लेके जा सकें। तो जो भी स्टार्टअप्स होंगे वो अमेजॉन इंटरनेट सर्विसेज को यूज़ करेंगे तो उनकी जो टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी है वो इंक्रीज होगी और जो प्रॉब्लम्स इंडिया के अंदर चल रही हैं उसको दूर करने में स्टार्टअप्स क्या करेंगे, हेल्प करेंगे। तो आप कह सकते हो अमेजॉन वेब सर्विसेज का जो है वो यूज किया जाएगा, जितनी भी ये स्टार्टअप्स होंगे वो इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले उन स्टार्टअप्स को लिया जाएगा जो इंडिया की मेन प्रॉब्लम्स को ख़त्म करेंगे, जैसे कि हेल्थ को, एग्रीकल्चर को, पब्लिक सेफ्टी को, जो इशूज़ यहाँ पे चल रहे हैं उसको ख़त्म किया जाएगा। नेक्स्ट है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की एक रिपोर्ट है, वो कहते हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रहा है एनवायरनमेंट में आ, उसके कारण जो है वो सत्रह के सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इफेक्ट हो रहे हैं। क्योंकि यार एक हमारे पास एसडीजी गोल है तेरह, टोटल सत्रह ही गोल है हमारे पास, तो थर्टीन नंबर का जो गोल है वो है क्लाइमेट चेंज। वो कहते हैं ओनली यही गोल नहीं इफेक्ट हो रहा, सत्रह तरह के गोल इफेक्ट हो रहे हैं। आप कह रहे हो कि टेम्परेचर बढ़ रहा है हर जगह पे, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रही है, आ, वो जो पानी है हमारा समुद्रों का वो भी ख़राब हो रहा है, हीट जो है वो आगे से ज़्यादा आने लग गई है, मतलब जो टेम्परेचर है वो बढ़ना स्टार्ट हो गया है। आ, जो ग्लेशियर मास है वो जो है वो क्या हो रहा है, कम होता जा रहा है, सी लेवल बढ़ता जा रहा है। तो ये सारे इंडिकेटर यही शो करते हैं कि एसडीजी गोल जो है वो क्या है हमारे जो है वो पूरे नहीं हो पाएंगे 2030 तक, अगर अभी हमने जो है इसके ऊपर काम नहीं किया। क्योंकि हमारा लक्ष्य क्या है कि हमने 2100 तक जो है हमारी जो ये सेंचुरी चल रही है इसके ख़त्म होने तक हमने ग्लोबल टेम्परेचर को 2 डिग्री सेल्सियस या फिर 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा बढ़ने नहीं देना है, यही हमारा गोल है। और वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में याद रखोगे, इसका हेडक्वार्टर दोस्तों जिनेवा में है और इसका ये यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है, इसकी मेंबर कंट्रीज कितनी है, 193 193। नेक्स्ट आते हैं इसके बाद अगला हमारे पास क्वेश्चन है, वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे जो है वो मनाया गया 25 सितंबर को। इसका मेन मकसद यही है कि फार्मासिस्ट जो हैं उनको रिकॉग्नाइज किया जा सके, उनके रोल को रिकॉग्नाइज किया जा सके कि किस तरह से उन्होंने हेल्थ सेक्टर को अच्छा बनाने में जो है वो बहुत सहायता की है। क्योंकि यार आप दवाई लेने जाते हो, आप फार्मासिस्ट के पास जाते हो, है ना, तो इसका मतलब वो आपकी हेल्प तो कर ही रहा है कहीं ना कहीं, तो इसका मतलब हेल्थ सेक्टर को बेहतर बनाने में बहुत बड़ा रोल है फार्मासिस्ट का। और 25 सितंबर को इसलिए मनाते हैं क्योंकि 25 सितंबर को एक ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया गया था और वो ऑर्गेनाइजेशन कौन सी थी, इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन, जिसको एफआईपी कहते हैं, इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल फेडरेशन, तो इस नाम से इसको जाना जाता है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, हेग, नीदरलैंड्स में। हेग में ही दोस्तों इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का भी जो है वो हेडक्वार्टर है। और इसका थीम क्या है आप यहाँ पे देख सकते हो, वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे 25 सितंबर को, और इसका थीम है pharmacy always trusted for your health. तो आप पढ़ के ही जान जाओगे कि थीम क्या है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। शायद एग्जामिनर अगर थोड़ा सा स्मार्ट हुआ तो आगे सारी ऑप्शंस के फार्मेसी लगा देगा, फिर आपके लिए कंफ्यूजन हो सकती है। तो always trusted for your health मतलब फार्मेसी को हमेशा विश्वास रखना है, आपकी हेल्थ को वो इंप्रूव करेंगे, आपको खराब नहीं करेंगे। अगला आता है लद्दाख ने जो पहली बार जो है वो हिमालयन फिल्म फेस्टिवल हमने कर लिया है इसको। अन्नतोदय दिवस मनाया गया 25 सितंबर 2021 को। तो आपको पता होना चाहिए कि अन्नतोदय दिवस जो है वो किसकी जन्म दिवस पे मनाया जाता है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय के दिवस पे जो है वो इसको मनाया जाता है। उनकी जन्म एनिवर्सरी, उनका जन्म दिवस के नाम पे जो है वो इसको मनाया जाता है अन्नतोदय दिवस। अन्नतोदय का मतलब क्या होता है कि जो लास्ट टू लास्ट पर्सन है उसको भी हमने आगे बढ़ाना है, ये अन्नतोदय का मतलब है। इसी लिए इसको नाम अन्नतोदय दिया गया था क्योंकि ये वर्ड जो है वो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की देन है। और इस साल जो है वो हम 105 वर्ष जो है वो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के मना रहे हैं, याद रखोगे। नेक्स्ट, आरबीआई ने मास्टर गाइडलाइंस जो है वो इशू की गई हैं स्टैंडर्ड एसेट्स के लिए, सिक्योरिटाइजेशन के लिए और लोन एक्सपोजर्स के लिए। तो एक बार वेबसाइट से पढ़ जरूर लेना, लेकिन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई भी इसमें ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको एग्जामिनर डायरेक्ट पूछ सकता है, लेकिन एक बार पढ़ जरूर लियो जो बैंकिंग के स्टूडेंट है, अदरवाइज आप इस न्यूज़ को छोड़ दियो।
नेक्स्ट आते हैं 25 September 2021 का हमारे पास क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन था बहुत ही सिंपल कि कौन सा बैंक है जिसने सबसे पहले क्रेडिट कार्ड को जो है वो लॉन्च किया था। तो सबसे पहले क्रेडिट कार्ड को लॉन्च करने वाला बैंक था दोस्तों सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। याद रखना है कौन सा बैंक था, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। 1980 में उन्होंने जो है वो लॉन्च किया था, 81 में उन्होंने इशू करने स्टार्ट कर दिए थे, तो 1980-81 आप कह सकते हैं। लेकिन सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया पहला जिसने क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया। अब आते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे। बहुत ही सिंपल है क्वेश्चन ऑफ द डे कि पहला जो रीजनल रूरल बैंक था, जो ग्रामीण बैंक था, वो प्रथम ग्रामीण बैंक था। आपको पता है यार मुरादाबाद यूपी में जो है वो उसको खोला गया था और गांधी जी के बर्थडे के दिन 2 अक्टूबर 1975 को उसको खोला गया था। लेकिन कौन से बैंक ने उसको खोला था, मतलब कौन सा बैंक जो है वो बेसिकली बाद में स्पॉन्सर भी बना, लेकिन कौन से बैंक ने उसको सबसे पहले स्टार्ट किया था। तो आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, वेट कर रहा हूँ आपके आंसर का। लाइक करना है वीडियो को, शेयर करना है चैनल को, मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर करें इस वीडियो को, अपने एक दोस्त को जरूर शेयर किया करो। सब्सक्राइब करना है चैनल को और बेल बटन को प्रेस करके आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। इसका बेनिफिट ये होगा कि आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि ये आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा। और आप हमारी पीडीएफ्स को सब्सक्राइब करने के लिए एक साल या दो साल के लिए हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। प्राइस बहुत ही लो है, टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल ही जाएगा अगर आप इस कोड का यूज़ करेंगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह से खुश रहें, खुश रहोगे तो आसपास का एनवायरनमेंट पॉजिटिव रहेगा और लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस लेके हम काम कर ही नहीं सकते। करोगे तो दिक्कत होगी, आप प्रॉब्लम्स खुद क्रिएट करोगे। Thank you guys, take care and bye bye.